Welcome to the video guys. So आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे डेटा ब्रीच के बारे में, जानेंगे डेटा ब्रीच आखिर होता क्या है और अगर इससे कोई आपको चिंताजनक बात है तो ये कितना खतरनाक हो सकता है आप लोगों के लिए या फिर आपके लिए। साथ ही जानेंगे भी हाल ही में सुर्खियों में चल रहे जोमेटो और एयर इंडिया जैसे कंपनियों के द्वारा होने वाले डेटा ब्रीच के बारे में, वो इंटेंशनली हो या अनइंटेंशनली, अभी उसके बारे में लीगल एक्शन लिया जा रहा है, बाद में पता चलेगा कि ये इंटेंशनली हुआ या अनइंटेंशनली हुआ। और साथ ही जानेंगे कि अगर आपका डेटा ब्रीच होता है तो आपको इस तरह के कैसे कॉन्सिक्वेंसेस का सामना करना पड़ सकता है, और जानेंगे अगर आप डेटा ब्रीच के शिकार हो चुके हैं तो आप इससे कैसे बच सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जान लेते हैं कि डेटा ब्रीच होता क्या है आखिर। सो गाइस, डेटा ब्रीच को आम बोलचाल की भाषा में अगर समझे तो उसको ऐसे समझ सकते हैं कि अगर किसी भी एक इंडिविजुअल या फिर ऑर्गेनाइजेशन का डेटा, इंडिविजुअल का मतलब समझ सकते हैं आपका डेटा, अगर आपका डेटा कोई एक ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई कंपनी या फिर कोई ऐप वेबसाइट आपके परमिशन के बिना किसी दूसरी वेबसाइट या फिर दूसरे ऑर्गेनाइजेशन को दे देता है तो उसे हम कहते हैं डेटा ब्रीच। अब ये इंटेंशनली भी होता है, कई बार जानबूझकर भी कई कंपनी आपका डेटा देती है और कई बार ये गलती से हो जाता है, हैक हो जाता है सर्वर या फिर बहुत सारे ऐसे टेक्निकल रीजन के कारण आपका डेटा ब्रीच हो जाता है। तो इस तरह के जो प्रोसेस होता है आपका data leak होना किसी एक अनऑथराइज, जिसको आपने परमिशन दिया भी नहीं है अपना डेटा एक्सेस करने के लिए, अगर उस तक आपका डेटा किसी कंपनी से पहुंच जाता है तो उसे हम कहते हैं डेटा ब्रीच। अब इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आपका कोई एक फ्रेंड है, अब आप उस फ्रेंड को ट्रस्ट करते हैं, भरोसा करते हैं उस पर, और आप उसको भरोसा करके अपना फ़ोन नंबर देते हैं। अब वो मान लीजिए दोस्त, मान लीजिए इंटेंशनली वो जानबूझकर या फिर अनजाने में उससे वो आपका फ़ोन नंबर गलती से इस, किसी और को मिल जाता है। अब उससे किसी और को इस तरह से बहुत लोगों का आपका नंबर मिल जाता है। इससे क्या होता है कि लोग रात को भी परेशान करते हैं आपको और बहुत सारा आपको कॉन्सिक्वेंसेस झेलना पड़ सकता है, बहुत सारे प्रॉब्लम सामना करना पड़ सकता है। और इसी सिचुएशन में, इसी सिनारियो में अगर किसी फीमेल को आप सोच लो तो उसको और ज़्यादा कितना प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो ये डेटा ब्रीच एक छोटे से इस पैमाने पर है और ये जब बहुत बड़ा नाम ले लेता है तो इसे वर्ल्ड वाइड पे हम लोग डेटा ब्रीच कहते हैं। ठीक है, अब समझते हैं कि डेटा ब्रीच जो होता है उसमें आपका कैसा कैसा डेटा ब्रीच हो सकता है या फिर लीक हो सकता है, किसी और को मिल सकता है, उसके बारे में जान लेते हैं। अब गाइस जान लेते हैं कि बहुत सारे ऐसे टर्म्स जिसमें कि आपका डेटा ब्रीच हो सकता है, जिसके फॉर्म में आपका डेटा किसी और को मिल सकता है। तो बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि डेटा ब्रीच होने से क्या हमें क्या, हम मेरा थोड़ी कुछ गया, और लेकिन वो समझ नहीं पाते कि उनका कितना डेटा इससे लॉस हो सकता है या फिर कितना डेटा उनका चोरी हो सकता है। इसको समझना बहुत ज़रूरी है कि आपका किस तरह के इन्फॉर्मेशन भी लीक हो सकता है। सबसे पहला फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन, और इंडिया को भी इससे बहुत झेलना भी पड़ रहा है। इसको समझते हैं। फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन का मतलब है किसी आप वेबसाइट से कुछ खरीदते हैं, अब जब उसमें कुछ खरीदते हैं तो उसमें आप पेमेंट के लिए अपना कोई पेमेंट ऑप्शन चुनते हैं, credit card, debit card, UPI, internet banking या फिर अलग-अलग बहुत सारे मेथड्स हैं। अब उसके लिए आप क्या करते हैं, अपना बैंक का इन्फॉर्मेशन, कार्ड का इन्फॉर्मेशन, बहुत सारा इन्फॉर्मेशन उस वेबसाइट्स में डालते हैं। उसमें सीवीवी डालते हैं, अपना कार्ड नंबर, नाम, बहुत पिन वगैरह बहुत सारा डेटा डालते हैं। इससे क्या होता है कि आपका डेटा जो है उस कंपनी के पास चला जाता है। अगर वो कंपनी चाहे या फिर अनजाने में उस कंपनी से वो डेटा किसी और को मिल जाए, अगर वो आपके बैंक अकाउंट में घुस सके और आपके पैसे को निकाल सके, तो आप समझ सकते हैं आपका ज़िंदगी भर की पूंजी इसमें खत्म हो सकती है। तो दूसरा पॉइंट समझते हैं हम लोग, पर्सनल हेल्थ इंफॉर्मेशन। तो पर्सनल हेल्थ इंफॉर्मेशन जो है ये इतना ज़्यादा इंडिया में पॉपुलर नहीं है, क्योंकि इंडिया में लोग पर्सनल मतलब कि हेल्थ इंफॉर्मेशन को ऑनलाइन स्टोर करने को उतना महत्व नहीं देते हैं। लेकिन यूएस या फिर बहुत सारे डेवलप्ड कंट्री में ऐसा नहीं होता है, उनका हेल्थ स्ट्रक्चर अलग होता है। वहाँ पर इंडिविजुअल एक एक इंसान को अपना हेल्थ इंफॉर्मेशन जो है वो ऑनलाइन अपलोड करना ज़रूरी होता है, तभी आप किसी भी हेल्थ इन्फॉर्म हेल्थ किसी भी सर्विस को एक्सेप्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब इसको समझते हैं कि इससे कैसा प्रॉब्लम हो सकता है। मान लीजिए कि आपको कभी एक हार्ट ट्रांसप्लांट का ज़रूरत है और ये डेटा किसी एक पर्स-, किसी एक स्पेसिफिक हॉस्पिटल को मिल गया है। अब वो हॉस्पिटल आपको कॉल करता है, कहता है कि आपको, अब वो हॉस्पिटल आपको कॉल करता है, कहता है कि आपको हार्ट ट्रांसप्लांट का ज़रूरत है, हमें कहीं से आपको पता चला, अगर आपको हार्ट चाहिए हमारे पास हार्ट है, लेकिन अभी उस हार्ट का प्राइस 4 लाख है और आप उस टाइम पर परेशान हैं, आपको कहीं पर हार्ट मिल नहीं रहा, हार्ट मिल नहीं रहा। अब वो क्या करते हैं, आप 4 लाख में एक्सेप्ट कर लेते हैं और आप 4 लाख देके हार्ट ट्रांसप्लांट करवा लेते हैं, लेकिन एक्चुअल में उस हार्ट का प्राइस कितना था, सिर्फ 2 लाख। अब लेकिन आपको 2 लाख का, अ, चूना लग गया, लेकिन आपको ये समझ में नहीं आया, आपको जबकि वो 2 लाख में ही मिल जाता, लेकिन आपका डेटा उस तक पहले ही पहुंच गया था, इस वजह से वो आपका गलत फ़ायदा उठा लिए। तो इस तरह का बहुत सारा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है पर्सनल हेल्थ इंफॉर्मेशन के थ्रू। तीसरा है ट्रेड सीक्रेट्स। अब ट्रेड सीक्रेट्स का मतलब समझिए, जैसे कि बहुत सारे बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, वो अपना पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो का मतलब होता है कि वो किन-किन कंपनियों में इन्वेस्ट करते हैं वो कभी किसी को नहीं बताते हैं, लेकिन वो ऑनलाइन स्टोर रहता है। अगर मान लीजिए कि वो किसी कंपनी का मतलब किसी एक वेबसाइट में वो डेटा को स्टोर रखे हैं और अगर वो डेटा उस कंपनी से किसी और को मिल जाए तो अब वो क्या होगा कि इससे बहुत सारे लोगों तक वो डेटा पहुंच जाएगा और डेटा पहुंचने पर क्या होगा, सभी लोग उसका गलत फायदा उठाएंगे। तो इस तरह के बहुत सारे टेक्निकल फैक्ट्स हो सकते हैं ट्रेड सीक्रेट्स में। जो भी ट्रेड करते हैं या इन्वेस्ट करते हैं स्टॉक मार्केट्स में, शेयर मार्केट में, तो आपको समझ में आएगा कि इसका कितना बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। लास्ट पॉइंट होता है पर्सनल डेटा। पर्सनल डेटा में आप समझ सकते हैं कि जैसे आपका फोटो हो गया, वीडियो हो गया, टेक्स्ट मैसेज है, इस तरह के डेटा को आप बोलेंगे कि इसको कैसे हैक कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप किसी एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं, जब उसके टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करते हैं ना, तो वहां पर टर्म्स एंड कंडीशन में अगर वो ये बोले रहे, अगर वो परमिशन में आपका कैमरा का परमिशन या फिर आपका फाइल एक्सप्लोरर का, फाइल मैनेजर का, उसका अगर एक्सेस उसके पास चला गया है, अब वो आपका सारा फोटो एक्सेस कर सकता है, वीडियो एक्सेस कर सकता है, टेक्स्ट मैसेज एक्सेस कर सकता है। और अगर गलती से या इंटेंशनली वो आपका डेटा किसी और को पास पहुंचा देता है या पहुंच जाता है किसी कारणवश, तो वो डेटा का वो बहुत ज़्यादा गलत इस्तेमाल कर सकता है, आप खुद ही समझ सकते हैं। तो ये चार जो फैक्टर्स थे इसमें आपका data leak होता है या ब्रीच होता है। अब हम समझते हैं कि आपका फायदा जो उठाया जाएगा या फिर आपको जो कॉन्सिक्वेंसेस झेलने पड़ेंगे वो कैसे झेलने पड़ेंगे। अब देख लेते हैं गाइस, जो मेन कॉन्सिक्वेंसेस है जिसको आपको झेलना पड़ेगा वो कैसे कैसे हो सकते हैं। पहला होता है पर्सनल प्रॉफिट। तो पर्सनल प्रॉफिट कैसे समझ सकते हैं, जब कोई आपका डेटा लेता है या फिर ब्रीच करता है, लीक होता है, तो वो आपको पर्सनली बोल सकता है कि मेरे पास आपके ये फोटोज है, वीडियोज है, अगर आप मुझे इतने पैसे नहीं देंगे तो मैं इसे इंटरनेट पर अपलोड कर दूंगा, या इस तरह के बहुत सारे आपको प्रॉब्लम्स का सामना कर सकता है, करना पड़ सकता है, जिसमें आपको पर्सनल लॉस है। दूसरा होता है पॉलिटिकल प्रॉफिट। और ये जो पॉलिटिकल प्रॉफिट है ना, ये अभी के टाइम पे बहुत ज़्यादा फेमस है और बहुत ज़्यादा ये चर्चा में रहता है। अच्छा, इसको समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए कि कोई एक पार्टी ए है और कोई एक पार्टी बी है, ठीक है, दो पार्टीज हैं जो कि आपस में लड़ मतलब चुनाव लड़ने वाले हैं, इलेक्शन होने वाला है। अब ये दोनों क्या करते हैं, अपना कैंपेन चलाते हैं। तो कैंपेन जब चलाते हैं तब क्या होता है, मान लीजिए ए अपना कैंपेन चला रहा, बी अपना कैंपेन चला रहा, लेकिन ए क्या करता है, एक कोई एक कंपनी है एक्स वाई जेड, यहाँ पर कोई भी कंपनी हो सकता है, फेसबुक, ट्विटर, कोई भी कंपनी हो सकता है, ठीक है। अब ये क्या करता है, इसको इसके इससे बात करता है, इसको बोलता है कि एक काम करो, तुम बस मेरे को ये बता दो कि यहाँ पर जितने भी लोग इंटरनेट पर हैं उनमें से कितने लोग ए को पसंद करते हैं और कितने लोग बी को पसंद करते हैं। और एक्स वाई जेड जो कंपनी है वो मान लीजिए आपसे कोई एक पोल करवाता है, कोई एक सर्वे करवाता है और बहुत सारे ऐसे, और नहीं तो अगर वो आपका हिस्ट्री चेक करता है या फिर देखता है कि आप किस तरह के पोस्ट्स को लाइक करते हैं, ए के पोस्ट को लाइक करते हैं कि बी के पोस्ट्स को, वीडियोस को लाइक करते हैं, किस पार्टी को आप पसंद करते हैं, इससे पता चल जाएगा। आपके कमेंट्स देख सकता है, शेयर्स देख सकता है, इससे आपको पता चल जाएगा कि आप किस पार्टी को पसंद करते हैं। अब मान लीजिए कि इसके पास वो डेटा आ गया और ये दोनों के पास, दोनों का डेटा इसके पास आ गया। अब ये मान लीजिए ए से इसका कोई एग्रीमेंट हो गया, बोला कि मैं तुम्हें कुछ पैसे दूंगा, मतलब कुछ भी बहुत ज़्यादा रकम हो सकता है वो दूंगा, अब तुम एक काम करो ये डेटा मेरे को बता दो। अब ये क्या करता है, सारा डेटा इसको बता देता है ए को। ए को पता चल गया आपकी, मान लीजिए कि 80 से मान लीजिए कि 70% लोग बी को पसंद करते हैं और 30% लोग ए को पसंद करते हैं। अब इससे इसको पता चल गया कि अब तो हम हार रहे हैं, ठीक है, लगभग लगभग यही वोट का परसेंटेज भी रहने वाला है। अब क्या करेगा ये, इस कंपनी को बोलेगा कि तुम बस मेरे से और पैसे ले लो, इतना पैसा ले लो या जो भी एग्रीमेंट हो, और क्या करो कि बी के जो व्यूअर्स हैं ना, जो बी के व्यूअर्स हैं, जो लोग बी के पोस्ट्स को लाइक करते हैं, अब से तुम क्या करना कि बी के पोस्ट्स को लाइक करने वाले के फीड में, फेसबुक का जो फीड होता है जहां पर आपको सब कुछ दिखता है वॉल, वहां पर क्या करो कि ए के पार्टी ए के अच्छे अच्छे पोस्ट्स को दिखाओ और पार्टी बी के खराब खराब पोस्ट्स को दिखाओ, और बार बार दिखाते रहो, बार बार दिखाते रहो, रिपीट करते रहो। और एक सिंपल सा साइकोलॉजी है, अगर आप किसी के बारे में बार बार अच्छा सुनेंगे, बार बार अच्छा सुनेंगे तो आपका मेंटालिटी में क्या बैठ जाएगा कि वो आदमी अच्छा है। और अगर किसी के बारे में बार बार सुनेंगे कि वो बुरा है, बुरा है, देखेंगे बुरा है, कुछ वीडियोस देख लेंगे, तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि वो बुरा है। और इस तरीका से आपका जो वोट होता है वो मैनिपुलेट हो जाता है और आपको खुद पता नहीं चलता है, क्योंकि आपने तो रुझान में लाकर वोट दिया है ना, वीडियोस देखकर, पोस्ट देखकर आपका मन बदल गया कि नहीं ये अब अब पता चला, आपको लगने लगा कि नहीं नहीं ये अच्छा है, अब ये खराब है। वो पोस्ट और वीडियोस देख के आपने मेन उसके कैंपेन को नहीं देखा, उन्होंने बैक में क्या क्या काम किया नहीं देखा, बस ये देख के काम किया। और जो ज़्यादातर साइकोलॉजी होता है इसी पे काम करता है, और ये एक्चुअल में हो चुका है। इसका मैं प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बताता हूँ अभी। जैसे कि मान लीजिए आप जानते होंगे 2016 का यूएस प्रेसिडेंसी चुनाव, उसमें क्या हुआ कि वहाँ पर यूएस में जो होता है दो टाइप का पार्टी होता है, एक होता है डेमोक्रेटिक और एक होता है रिपब्लिक। अब डेमोक्रेटिक पार्टी से खड़ी हुई बिल क्लिंटन और रिपब्लिक पार्टी से खड़े हुए डोनाल्ड ट्रंप। अब इन दोनों के बीच में कंपटीशन था प्रेसिडेंसी चुनाव के लिए। अब हुआ क्या कि इसी टाइम पे एक कंपनी ऊपर आती है जिसका नाम था कैम्ब्रिज एनालिटिका। अब वो कंपनी क्या करती है, वो एक डेटा कंपनी है, डेटा साइंटिस्ट कंपनी है। वहां पर वो डेटा को इधर उधर, मतलब कि डेटा का देखभाल किया जाता है, बहुत सारा ऐसा डेटा से रिलेटेड काम होता है। अब वो क्या करती है, वो फेसबुक के पास जाती है, ये कैम्ब्रिज एनालिटिका क्या करती है, फेसबुक के पास जाती है। अब फेसबुक को क्या बोलती है कि एक काम करो, तुम बस इतना काम करो कि यूएस में जितने भी लोग हैं 50 स्टेट्स में, अब क्या करो कि उसको एक सर्वे या फिर एक तरह का फॉर्म या फिर एक तरह का बोल सकते हैं सर्वे ही आपका इसका स्क्रीन पर दिख रहा होगा एक एग्जांपल सर्वे का। अब वो सबको एक एक सर्वे दिखाओ। अब बहुत सारे लोग इस सर्वे को भरेंगे। सर्वे में फॉर्म टाइप का होता है, उसमें क्या भरना रहता है, आपका नाम, फोन नंबर, ईमेल आईडी और मान लीजिए कि आप किस पार्टी को सपोर्ट करते हैं। इससे क्या है कि बहुत सारे डेटा फेसबुक को मिला, लगभग लगभग 87 मिलियन लोगों का, 87 मिलियन लोगों का डेटा फेसबुक के पास उस टाइम पर था। अब वो डेटा क्या हुआ कि उन्होंने, अभी तक तो इस पे आरोप ही लगने लगा है, अब अभी तक आरोप ही लगते रहा है फेसबुक पे, प्रूफ कुछ भी नहीं हुआ है। लेकिन वो आरोप ये लगता है कि फेसबुक ने क्या किया, वो डेटा डोनाल्ड ट्रंप को दे दिया, बेच दिया कुछ पैसों से, मतलब कुछ नहीं बहुत ज़्यादा ही पैसा होगा, तो डोनाल्ड ट्रंप को बेच दिया। अब वो डोनाल्ड ट्रंप क्या किया, वो जो कैम्ब्रिज एनालिटिका कंपनी था उसके थ्रू और फेसबुक के थ्रू मिलकर क्या किया, जो बिल क्लिंटन थी इनके बारे में खराब खराब पोस्ट किसके व्यूअर को दिखाने लगा, बिल क्लिंटन के व्यूअर्स को, जो कि बिल क्लिंटन को सपोर्ट करते थे, उनके फीड में बिल क्लिंटन के बारे में खराब खराब पोस्ट दिखाया जाने लगा और उन्हीं के फीड में डोनाल्ड ट्रंप के बारे में अच्छा अच्छा पोस्ट दिखाने लगा। अब बार बार दिखाया जाने लगा, दिखाया जाने लगा। इससे क्या है कि नॉर्मल जो पीपल होते हैं उनका एक साइकोलॉजी बनता है कि ये लोग, ये जो अच्छा दिखाया जा रहा है ये अच्छा है, जिसके बारे में बुरा दिखाया जा रहा है बुरा है। आपने सुना होगा ये चीज़ बहुत बार कि जो चीज़ दिखता है वही चीज़ बिकता है, ठीक है। सिंपल चीज़ वही है कि जो ज़्यादा दिख रहा है कि अच्छा ये अच्छा अच्छा है, तो आप उसी को जाके वोट दोगे। और यही मैनिपुलेशन का जो है आरोप लगता है फेसबुक पे, और इसी के कारण बोला जाता है कि डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीत पाए। साथ ही जब इसका बारे में आलोचना हुआ, इसके बारे में पता लगा, तो फेसबुक के सीईओ जो मार्क जुकरबर्ग है उनको बहुत सारा इसके लिए झेलना भी पड़ा, उनको कांग्रेस के सामने जाना पड़ा, उनको गवाही देनी पड़ी। आप छोटा सा एक वीडियो स्क्रीन पर देख सकते हैं।
Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night?
Um, <laughs> uh, no.
If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged?
Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here.
I think that may be what this is all about. Your right to privacy, the limits of your right to privacy, and how much you give away in modern America in the name of, quote, connecting people around the world.
तो इस तरह के बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस फेसबुक को झेलना पड़ा। साथ ही ऐसा नहीं, five billion dollars, five billion dollars का फाइन भी लगा फेसबुक पे डेटा मैनिपुलेशन के लिए, ठीक है। तो इस तरह के बहुत सारे जो प्रैक्टिकल एग्जांपल्स हो चुके हैं अभी तक दुनिया में। तो आपको लगता होगा कि डेटा ब्रीच से सिर्फ पर्सनल लेवल पे होता है, नहीं, ये एक कंट्री के लेवल पे, एक प्रेसिडेंसी, एक डेवलप्ड कंट्री के प्रेसिडेंसी चुनाव तक डेटा ब्रीच का यूज़ किया जाता है या फिर गलत फ़ायदा उठाया जाता है। तो अगर आपको ये समझ में आया हो तो इसके, इससे आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको फेस करना पड़ सकता है। अच्छा, कई बार आपने ऐसा सुना होगा कि मान लीजिए आपको कोई कॉल करता है फ्रॉड और आपको नाम से पुकारता है, आपका वो एड्रेस उसको पता होता है, कौन सा सिम है, कौन सा बैंक अकाउंट है। तो इससे क्या होता है ना, आपको लगेगा कि अच्छा इसको इतना डेटा पता है, ये जेन्युइन होगा, इसको मैं और डेटा बता देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। मान लीजिए कि आप किसी एक वेबसाइट में जो ट्रस्टवर्दी नहीं था उस पर आपने साइन अप किया, आपने अपना रजिस्ट्रेशन किया, phone number, email ID, data वगैरह डाला। अब वो वेबसाइट मान लीजिए टर्म्स एंड कंडीशन से वो आपका डेटा को किसी और लोगों तक पहुंचा देता है। इससे आपका डेटा, जिनको आपने परमिशन भी नहीं दिया कि मेरा डेटा दो, लेकिन वो लोग दे दिए, ठीक है, पैसा वैसा लेके दे दिया। अब आपका डेटा तो उन लोग तो पहुंच गया, अब वो लोग आपको मिसयूज़ कर सकता है डेटा का, आपको कॉल कर देंगे या फिर बहुत सारा फ्रॉड ऐसा हो सकता है डाटा मैनिपुलेशन से। तो ये जो तीन फैक्टर्स थे इससे आपका फ़ायदा उठाया जाता है। और मेन बात करें कि अभी के टाइम पे जो सुर्खियों में चल रहे जोमेटो और एयर इंडिया का जो बहुत सारा यूजर्स था उनका डेटा ब्रीच हुआ है। डेटा ब्रीच लगभग लगभग 18 मिलियन, ठीक है, 18 मिलियन लोगों का डेटा ब्रीच हुआ है, बहुत अस्सी, एक सौ अस्सी लाख लोगों का, ठीक है, तो समझ सकते हैं। लेकिन अगर आपको समझ में आ रहा है कि डेटा ब्रीच कैसा होता है, अब इसको समझ लीजिए कि जो अगर आपका डेटा ब्रीच हो चुका है तो आप इससे कैसे बचेंगे। तो इसको जानने के लिए कि आपका डेटा ब्रीच हुआ है कि नहीं, आप सबसे पहले जोमेटो के ऐप में लॉगिन करेंगे। अगर आप सक्सेसफुली लॉगिन कर पा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका डेटा ब्रीच नहीं हुआ है। लेकिन अगर आप साइन अप नहीं कर पा रहे हैं, साइन इन नहीं कर पा रहे हैं, इसका मतलब आपका डेटा ब्रीच हो चुका है, ठीक है। तो अब आप क्या कर सकते हैं कि आप अपना फॉरवर्ड पासवर्ड करके न्यू यूजर बना सकते हैं। लेकिन अगर बहुत लोगों को ऐसा लगता है कि इससे क्या ही हो जाएगा, जोमेटो वाला ऐप से मेरा डेटा जाएगा तो क्या हो जाएगा, लेकिन आप समझ नहीं रहे हैं कि जोमेटो ऐप में आप मान लीजिए कि लास्ट छः महीना में बहुत सारे जगह कॉन्फिडेंशियल जगह में गए हैं जिसके बारे में आप किसी को नहीं बताना चाहते, लेकिन जोमेटो आप जब होटल्स में रुकते थे, वहाँ जाते थे, तो क्या होता था कि अब वहाँ पर आपका लोकेशन स्टोर रहता था और इससे बहुत सारे बहुत सारा प्रॉब्लम्स आपको झेलना पड़ सकता है। अगर आप अपना लोकेशन शेयर नहीं करना चाहते फिर भी उस कंपनी के पास आपके लास्ट के छः महीने के लोकेशंस पहले से हैं, तो इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो इससे बचने के लिए भी मैंने उपाय बता दिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, डेटा ब्रीच समझ में आया हो, तो प्लीज़ डेटा को जितना कम हो सके ऐसा वेबसाइट्स में लॉगिन ही करें ना जहाँ पर आपको कोई ज़रूरत ही ना हो, वहाँ पर लॉगिन ही ना करें। किसी को भी ऐसे ही अपने डेटा ना दे दे, कोई ऐसा डेटा को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा वैल्यू देने का ज़रूरत है, ठीक है। और जितना हो सके आप इस तरह के वेबसाइट से बचें, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, डेटा ब्रीच समझ में आया हो, बाकी टर्म्स समझ में आया हो, तो ये वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और अगर आप अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं तो शेयर कर दीजिए। तब के लिए बाय, टेक केयर।